प्रिय भक्त जनों जब भी भक्ती का नाम आता है तो भगवान शिव का नाम उसमें सर्व प्रथम आता है इनकी पूजा पाट के बिना हमारी भक्ती को अधूरा माना जाता है इस स्रिष्टी में भगवान शिव को देवों का देव महादेव कहा जाता है और ऐसी मान्यता भी है कि हमारे बाबा भूलेनात की कृपा अगर किसी जातक को प्राप्त हो जाए तो उसे अपने जीवन में किसी भी प्रकार की रुकावट देखने को नहीं मिलेगी साथ ही रुके हुए अधूरे कार्यत जो बहुत समय से रुके हुए थे वो भी पूरे होने लगते है उस जातक को हर क्षेत्र में सफलता मिलने लगती है परंतु भक्त जनो भक्ती में पूजा पाट करना ही भक्ती का संपूर्ण स्वरूप नहीं माना जाता जब तक कि मंत्रों का जाब करना हमारे जीवन में बहुत शुग माना जाता है और इनकी भक्ति करने से सभी संकट दूर होते हैं साथ ही जीवन की हर मुश्किल दूर होती है इन मंत्रों के जाब से मानसिक और शारिरिक सुकून प्राप्त होता है और भोलेनात सभी मनों कामनाएं पूरा कर देते हैं भक्तजनों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेर कर दीजिएगा साथ ही हमारे चैनल दैविक मंत्र को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि चैनल पर आने वाली सभी वीडियो आपको तुरंत मिल सके और कमेंट बॉ ओम्स्री सांग्सेदाशिवाय नामाह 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 ओम्स्री सांग्सेदाशिवाय ना ओम् स्री साम् सेधाशिवाय नामे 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 ओम् स्री साम् सेधाशिवाय नामे